Hello guys, welcome to my YouTube channel, my name is Harjit Kaur, हम कर रहे हैं Lusen G के और जिसमें हमारा computer का पार्ट चल रहा है और इसमें आज हम करेंगे input and output input output के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही साथ input output devices के बारे में भी इसमें आज हम discuss करेंगे computer को जब हमने कोई information supply करनी होती है तो वो information हम supply करते है physical channels के थूँ तो basically जो information हम supply करते है user जो computer को information देता है user कौन है user है हम तो जो हम computer को information देना है वो हम एक special device के थूँ computer को information देंगे और वो वाले जो devices होते हैं, उन devices को बोलते हैं input devices, जिन devices के through, हम computer में information enter करते हैं, computer को information supply करते हैं, उन devices को बोलते हैं input devices, basically input devices के through, हम computer में अपना data input कर रहे हैं, data enter कर रहे हैं, जैसे कि keyboard हो गया, mouse हो गया, तो keyboard, mouse के through, हम computer में data enter करते हैं, similarly जो हमने input enter करा है उस input को CPU process करेगा process करने के बाद उसका जो result आएगा उस result को display करने के लिए जो computer है वो भी तो एक physical channel use करेगा ना एक device use करेगा जिस पे पुरी की पुरी output हमें display होगी हमारा जो result है information का वो result उस पे display होगा और जिस device पे हमारा result निकल कर आता है उस device को बोलते है output devices output devices में क्या होता है हमारी input का result आता है और output devices कौन-कौन से होते हैं जिसे की monitor हो गया अब हम keyboard के through हम enter करते हैं जो भी कुछ हमने search करना होता है और जो search होने के बाद जो processing का काम होता है वो होता है CPU का और उसके बाद जो result आता है वो result निकल कर आता है monitor पे यहां पिर हम कुछ print करना चाहते हैं तो printer के through print होके हमारे सामने result आ जाता है यहां पिर speakers भी होते है speakers जो है वो भी output devices में ही आते हैं अब यह जो input output devices है न यह CPU का part नहीं है यह CPU से अलग काम करते हैं CPU का काम अलग है input output devices का काम अलग है CPU के साथ इनका कोई लेना देना नहीं है अब यह वाले जो devices होते हैं इनको peripheral devices भी बोलते हैं क्यों क्योंकि यह CPU की periphery में लाई करते हैं जो भी keyboard हो गया, mouse हो गया, speakers हो गया, monitor हो गया, ये कहां पर होते हैं? ये CPU की periphery में होते हैं, इसलिए इन devices को बोलते हैं, peripheral devices. इसके इलावा इन devices को interface भी बोलते हैं इंटरफेस क्यों बोलते हैं क्योंकि यह क्या करते हैं जैसे ही हम information enter करते हैं तो इस information को यह translate करने हैं computer की language में binary language में और जो result आता है उस result को यह binary language से फिर से हमारी language में translate करते हैं तो इसलिए जो input output devices है इनको interface भी बोला जाता है क्योंकि जो information ये हमें देते हैं वो translated information होती है most popular input devices जो computer के आज कल रूस होता है वो है keyboard क्योंकि keyboard के through ही हम input enter करते हैं computer में इसके इलावा और भी बहुत सारे input devices होते हैं जैसे की OMR sheet हो गई OMR क्या है? Optical Mark Reader अब क्या होता है? पहले जो exams होते थे banking वगयरा के आज कल तो online exams ही होते हैं आज कल भी जो UPSC के exam होते हैं वो offline होते हैं तो offline में उसमें क्या होता है? उसमें एक OMR sheet देते हैं एक तो आपके पास question paper होता है जिस पे सारे के सारे questions होते हैं और उन questions के 4 options दे रखे होते हैं 1, 2, 3, 4 या A, B, C, D कुछ भी तो OMR sheet पे क्या होता है? OMR sheet पे ऐसे number होता है 1, 2, 3, 4 जो भी है तो सारे में यहां पे options होते हैं A, B, C, D तो इस पे आप क्या करते हो? जैसे first question का आपका answer C है तो आप जो C वाला circle होगा उसको आप dark कर दोगे black color से black pencil से आप उसको dark कर दोगे तो वो क्या होता है? OMR sheet पे answer माग करने की technique जो कि आपको पता ही होगी exam दे रहे हो तो obviously आपको पता होगा कि OMR sheet पे कैसे माग करते हैं तो इसमें होता क्या है? जैसे आपने circle को dark कर दिया तो उस OMR sheet को check कैसे करते हैं ये computer में डाल के check करते हैं तो इसको computer में डालते है OMR sheet को तो ये गया होगा input हो गई तो इसका जो result आता है वो आगे display हो जाता है सामने क्योंकि हर एक OMR sheet का अपना number होता है OMR sheet पे आप अपना roll number भी enter करते हो तो उस roll number के coding आपका result monitor पे सामने आजाता है input device पे तो OMR sheet को आप as input device उसमें enter कर देते हो इसके इलावा banks वगारा में MICR यूज़ होता है MICR क्या है magnetic ink character reader इसमें क्या होता है? जो bank के check होते हैं जैसे ये check है तो check के नीचे यहाँ पे check number होता है और check number के साथ MICR code होता है और ये वाला जो code होता है इसमें special words और character यूज़ किया जाते है जैसे इसमें 5 कुछ इस तरह से लिखा होता है या 2 लिखा होगा तो कुछ इस तरह से होगा 3 लिखा होगा तो ऐसे मतलब इसके special characters इसमें use किये जाते हैं जिसको computer read करता है और इसमें जो ये MICR code होता है इसी code से computer में उस check की सारी information आ जाती है जैसे MICR code enter करते हैं computer में तो वैसे ही उस check की पूरी की पूरी information सामने आ जाती है इसके इलावा barcodes होते हैं barcodes भी input devices होते हैं तो barcodes पे क्या होता है जब आप कहीं mall जाते हो shopping करने या grocery store पे shopping करने जाते हो तो वहां पे क्या होता है जो product होते है na product के उपर barcode बना होता है एक new linies ही ऐसे लगी होती है अलग जो lalinies होती है लग लग thickness की होती है कोई multi line होती कोई फोड़ी पथली timeline होती है तो all the lines though dail is also o को scan करते हैं, बार् को चैन करते हैं, उनके पास एक scanner होता है, उसके through वो क्या करते हैं, बार् को चैन करते हैं, और बार् कोड में यह जो line होती है, यह basically binary digits होते हैं, तो इन लाइनों को जैसे ही scan करते हैं तो scan करने के बाद computer पे उस product की पुरी की पुरी information सामने आ जाती है barcode को scan करने से जैसे कि उस product का price क्या है, उस product की date of expiry क्या है, उस product की पुरी की पुरी information barcode scan करने से सामने आ जाती है हर एक product का unique barcode होता है इसके इलावा क्या आता है menu driven programs यहां फिर on screen choices होती है जैसे laptop होगा यह computer होगा PC होगा कुछ भी है तो उसमें on screen कुछ चीज़े होती है जैसे कि आपने देखा होगा यहां पर बने होते है आइकन से my computer होगा documents होगा इसके इलावा जो भी आपने computer में save किया होता है वो सारी की सारी files यहां पर display हो रही होती है तो उन files को खोलने के लिए आप use करते हो mouse का mouse क्या है एक input device है तो mouse के through आप यह जो files है इसको आप खोल सकते हो किसी भी file को खोलना है mouse के through pointer वहाँ पे ले जागे उस पे click करके आप उस file को खोल सकते हो mouse क्या है mouse basically एक pointing device है तो mouse को आप move करते हो तो वैसे ही जो pointing device है यहां पर move होता रहेगा और जो भी file आपने खोलनी है वो खोल सकते हो mouse की जो speed होती है जो motion होता है वो अलगलग होता है वो computer की setting में जाके आप उसकी speed जो है तो वो क्या होता है mouse का cursor होता है जिसके through आप file को open कर सकते हो तो इसके इलावा mouse पे कुछ buttons होते हैं left click, right click तो वो सारी चीज़े mouse पे होती है तो इसमें कुछ जादा अलग नहीं है तो आपने देखा यह mouse तो उसमें वो सारी चीज़े होती है और mouse के इलावा एक आता है digital camera, digital camera भी input device है digital camera में क्या होता है, digital camera जो होता है वो light sensitive होता है इसके through भी input computer में enter होती है और इसके इलावा आता है एक video printer video में क्या होता है, यह video printer क्या है, यह output devices है यहाँ तक सारे के सारे input devices ते आप शुरू हो रहे हैं आपके output devices तो इसमें सबसे पहले आता है VDU Visual Display Unit, यह कुछ नहीं होता है, यह monitor होता है, जो computer का monitor होता है, जिस पे result हमारा show होता है, तो जो computer की वो screen होती है, वो अलग-लग तरह की होती है, जैसे LCD, LED, VDU, तो यह अलग-लग तरह की इसके, इसके ही जो monitor है, उसके ही अलग-लग आगे नाम ह तो जो visual display unit है, इसमें cathode ray, tube use होती है, information को display करने के लिए, तो इसमें भी क्या होते है, pixels होते है, dots का pattern होता है, तो जिसके through, जो यह आगे, जो picture है, जो हमारा output result है, उसको display करता है, pixels तो अपने camera में भी सुना होगा, जैसे phone के camera होते है, android phone के, तो उसमें होता है, जो camera है, वो 32 मेGA पिक्सल है, 60 मेगा पिक्सल है, 64 मेगा पिक्सल है, दैसे अलगग pixels के camera होते है, तो जितने pixels जादा होएंगे, उतनी जो picture है वो जादा clear आएगी, क्योंकि pixels क्या होते हैं, pixels डौन डॉट ही होते हैne, डौन डॉट से पुरी की पुरी picture बंती है, जितने pixels जादा होएंगे उतनी picture जाता clear होएगी जतने pixels कम होएगे उतनी जो picture है थोड़ी blur आएगी और इसके बाद आजाता है printer printer में क्या होता है printer में जो भी हमारा input होती है जो हमने computer में input add करी उसका जो output result monitor पे हमें display हो रहा है तो वो output जो result है पूरे का पूरा printer के थुरू एक paper पे print हो जाता है similar medium में जैसे कि ये वाली जो screen है इसको हम अगर print करेंगे तो ये पूरे के पूरे character page पे वो print हो जाएंगे as it is तो printer भी तीन तरेंगे होते हैं एक होता है dot matrix printer एक होता है inkjet printer एक होता है laser printer dot matrix printer में क्या होता है dot matrix printer में tiny dots होते हैं dots के थुरू जो भी चीज होती है वो print होती है जो characters आते है तो उसमें क्या है dot dot के थुरू वो characters आगे show होते है हमें page पे inkjet printer में क्या होता है inkjet printer में जो printer होता है वो ink को spray करता है basically जो हमारे characters show हो रहे है जो picture show हो रही है प्रिंट होने के बाद print होती है और इसमें inkjet printer में जो print आता है वो ज्यादा स्मूथ होता है as compared to dot matrix printer फिफ़र आता है laser printer laser printer में laser beam के थूप जो हमारा paper पे characters हो print होकर आते हैं इसके इलावा computer में हम जो भी instructions computer को हम देते हैं उसको जो instructions आगे process होती है वो एक detail sequence में instruction computer को आगे issue होती है CPU को जो instructions मिलती है वो एक sequence में होती है instructions तो वो जो sequence होता है instructions का उस sequence को बोलते है program जो program होता है program RAM में भी होता है और secondary memory में भी होता है कुछ programs होते है जो computer में की secondary memory में पहले से ही store किये होते है और कुछ programs होते है जो RAM में store होते हैं और जो secondary memory में stored programs होते है उनको process करने के लिए क्या होता है secondary memory से पहले वो transfer होते है RAM में और उसके बाद फिर वो programs आगे process होते हैं इसके इलावा जो CPU होता है CPU में CPU जो information को process करता है CPU भी उस information को programs के through ही process करता है एक programs का sequence होता है जिसके through CPU information को process करता है और जो computer के ये programs होते है वो एक special language के through write किये जाते है जो programs computer में add किये जाते है secondary memory में तो उसकी एक special language होती है जिसको बोलते हैं programming languages programming languages अलग लगता रहेंगी होती है जिसके पारे में अभी हम देखेंगे और ये जो language use करी जाती है programming के लिए हर एक language के अपनी एक grammar होती है जैसे कि हमारी languages की grammar होती है English language, Punjabi, Hindi, English जो भी language है तो हर language की अपनी grammar होती है in the same way computer में भी जो language होती है उसकी grammar होती है लेकिन computer की language की जो grammar होती है उसको बोलते है syntax उसके लिए word grammar use नहीं होता उसके लिए word use होता है syntax फिर आती है types of programming language अब पहले जो machine language and assembly language use होती थी वो होती थी low level languages तो low level languages में क्या होता था एक special program होता था जिसको बोलते है assembler तो assembler क्या करता था instructions को पहले convert करता था binary format पे फिर आगे process करता था low level language में साथ में एक assembler भी होता था जो key language इनकी जो instructions है उसको convert करता था binary format then process करता था लेकिन अब इसमें क्या होता था इसमें सारी instructions convert करनी पड़ती थी binary form में तो आजकल क्या होने लगया आजकल high level languages आती है और जो ये high level languages होती है ना in language का अपना एक translation program होता है जिसको बोलते है compiler और interpreter पहले low level language के साथ assembler अलग से use करना पड़ता था लेकिन जो high level language होती है इसके साथ ही translation program होता है जिसको बोलते है compiler और interpreter और ये जो प्रोग्राम होता है translation program होता है ये खुद भुद ही जो language है उसको फिर आगे binary format में convert करता है process करता है और जो end result है वो हमें दे देता है जैसे कि for example C हो गया C++ हो गया Java, Pascal, Fortran ये क्या है कुछ high level languages right so that's all about today तो जाने से पहले वीडियो को like कर देना share कर देना और channel को subscribe कर लेना thank you bye bye and have a nice day